Hello students, welcome to MKH. मैं रूबी सिंह आठिया और आज हम करने वाले हैं आपके चैप्टर नंबर 14 का सेकंड पार्ट, जंतुओं के आर्थिक महत्व। यहाँ पर चैप्टर का नाम था पादपों एवं जंतुओं के आर्थिक महत्व। पादपों के आर्थिक महत्व वाला जो पार्ट था वो हमने पार्ट फर्स्ट में कंप्लीट कर लिया था और आज जो है हम इस क्लास में जो है जंतुओं के आर्थिक महत्व का जो पार्ट है वो कंप्लीट करने वाले हैं। तो देखिएगा, बुक रीडिंग वाला ही ये चैप्टर है बेसिकली, तो बुक रीडिंग से ही हमें कंप्लीट करना है इसे। प्राचीन काल से ही मानव विभिन्न जंतुओं को पालतू बनाकर उनका उपयोग भोजन एवं अन्य उपयोगी सामग्री प्राप्त करने के लिए करता आया है। नई तकनीक विकसित हो जाने के कारण आज इन जंतुओं की नई किस्मों को पालना अत्यंत सरल व लाभप्रद हो गया है। विभिन्न जंतुओं जैसे मधुमक्खी, रेशम कीट, लाख कीट संवर्धन, मोती या मुक्ता संवर्धन, प्रवाल एवं प्रवाल भित्तियाँ, मछली, पशु आदि के पालन एवं इनकी उत्तम नस्लों का संक्षिप्त विवरण इस प्रकार है। तो अब धीरे धीरे करके ये जितने भी जंतुओं से हमें आर्थिक महत्व के जो जंतु उनके बारे में हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो देखिएगा, सबसे पहले हम पढ़ते हैं मधुमक्खी पालन के बारे में, जिसे एपीकल्चर कहते हैं। तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि मधुमक्खी पालन जो है इसको क्या बोला जाता है। जैसे आपने कृषि के बारे में सुना है तो कृषि को एग्रीकल्चर बोला जाता है, तो वैसे ही कृषि से जुड़ी हुई ही जो क्रियाएं हैं जैसे कि मधुमक्खी पालन है तो इसे एपीकल्चर कहा जाता है। तो आपको पता होना चाहिए कि इसे एपीकल्चर कहा जाता है। मधुमक्खी पादपों में परागण की क्रिया के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण कीट है। अगर मधुमक्खी नहीं होती है तो पादपों पादपों के अंदर परागण नहीं होगा और परागण नहीं होगा तो आप जानते हैं कि पुष्प खिलेंगे नहीं और धीरे धीरे सारे जो पौधे हैं वो नष्ट हो जाएंगे। इसके पालन से मनुष्य को दोहरा लाभ होता है। मधुमक्खी के पालन से परागण की क्रिया आसानी से होने के कारण फसल की पैदावार में बढ़ोतरी होती है। मधुमक्खी से प्राप्त शहद का उपयोग मनुष्य हजारों वर्षों से करता आया है। यह उच्च ऊर्जा युक्त भोज्य पदार्थ होने के साथ साथ औषधि के रूप में भी उपयोग में लिया जाता है। शुद्ध शहद लंबे समय तक नष्ट नहीं होने के कारण इसे परिरक्षक के रूप में उपयोग किया जाता है। प्राचीन समय से प्रकृति में मिलने वाले मधुमक्खी के छत्तों से शहद तथा मधुमोम प्राप्त किया जाता रहा है। वर्तमान समय में कृत्रिम रूप से छत्तों में मधुमक्खी को पालकर बड़ी मात्रा में शहद प्राप्त किया जा रहा है। नेक्स्ट देखिएगा, अब ये तो हो गया मधुमक्खी पालन के बारे में हमने पढ़ लिया। उसके बाद नेक्स्ट हम पढ़ते हैं दूसरा रेशम कीट पालन के बारे में। अब देखिएगा, मधुमक्खी पालन को क्या बोला गया, एपीकल्चर बोला गया, तो वैसे ही रेशम कीट पालन को क्या बोला जाता है, सेरीकल्चर बोला जाता है।
तो आपसे पूछा जा सकता है कि सेरीकल्चर को समझाइए, तो आप कह देंगे कि रेशम कीट पालन को ही क्या बोला जाता है, सेरीकल्चर बोला जाता है। रेशम प्राप्त करने के लिए हजारों वर्षों से हम रेशम कीट का पालन करते आए हैं। रेशम से कपड़े बुनने की प्रक्रिया का प्रारंभ सर्वप्रथम चीन में हुआ। वर्तमान में यह भारत सहित विश्व के कई देशों में कुटीर उद्योग बन चुका है। अब रेशम कीट का जीवन परिचय समझते हैं कि रेशम कीट जो है वो हमें रेशम कैसे देता है। ऐसे कीट जो रेशम जैसा धागा उत्पन्न करते हैं उन्हें रेशम कीट कहते हैं। इनमें से शहतूत की पत्तियों पर वृद्धि करने वाले रेशम कीट की जाति बॉम्बिक्स मोराई। अब देखिएगा, ऐसी जाति जो कहाँ पर रहती है, जो शहतूत के पौधों पर रहती है, शहतूत की पत्तियों पर रह करके वो अपनी वृद्धि करती है, तो ऐसे रेशम कीट की जो जाति है वो है बॉम्बिक्स मोराई, ठीक है, प्रमुख है। वर्तमान में चीन व जापान के बाद भारत रेशम उत्पादन के क्षेत्र में तीसरे स्थान पर है। यह ऑर्थोपोडा संघ के इंसेक्टा वर्ग के लेपिडोप्टेरा गण का सदस्य है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि जो शहतूत की पत्तियों पर रहने वाला जो रेशम कीट है जिसकी जाति बॉम्बक, बॉम्बिक्स मोराई है, तो ये किस जाति का है, ये तो आपको पता चल गया। अब ये है कि ये किस गण का सदस्य है, तो ये ऑर्थोपोडा संघ के इंसेक्टा वर्ग के लेपिडोप्टेरा गण का सदस्य है। यह अच्छी गुणवत्ता की रेशम का उत्पादन करता है। भारत में इसकी एक वर्ष में दो से सात तक पीढ़ियां तैयार कर ली जाती है। कितनी पीढ़ियां? दो से लेकर के सात तक की पीढ़ियां जो इसकी तैयार कर ली जाती है। अंडज उत्पत्ति के बाद अंडे में लार्वा बाहर आ जाता है। अब देखिएगा इसमें से क्या है कि अंडज उत्पत्ति के बाद जैसे ही अंडा बन जाता है तो अंडे से लार्वा बाहर आ जाता है। यह कैटरपिलर कहलाता है। लार्वा आप देख सकते हैं कि नीचे जो है एक इमेज भी है, नीचे देखेंगे कि एक इमेज आएगी तो वहाँ पर क्या होता है कि लार्वा बाहर निकल जाता है और उस लार्वे को कैटरपिलर बोला जाता है। लार्वे में एक जोड़ी लार ग्रंथियां पाई जाती हैं जिनमें, जिन्हें रेशम ग्रंथियां कहते हैं। जब ये पूर्ण विकसित हो जाती है तब ये लार्वा की लंबाई से पाँच गुना अधिक लंबी हो जाती है। रेशम का स्त्रवण द्रव के रूप में होता है जो हवा के संपर्क में आने पर कठोर हो जाता है। रेशम कीट के पूर्ण विकसित लार्वा की लंबाई 7.5 सेंटीमीटर हो जाती है। तब यह भोजन करना बंद कर देता है। इसके पश्चात कोकून बनना प्रारंभ कर देता है। अपने चारों ओर रेशम के धागों का स्त्रवण कर समय पूर्णतः बंद हो जाता है। कोकून के अंदर बंद निष्क्रिय लार्वा प्यूपा कहलाता है। क्या कहलाता है? प्यूपा कहलाता है। कोकून लगभग 1000 से लेकर के 1200 मीटर लंबे रेशम के धागे का बना होता है। तो अब आपको समझ में आ रहा है थोड़ा थोड़ा कि
कैसे रेशम का उत्पादन होता है। तो एक बार फिर से समझ लीजिएगा कि सबसे पहले क्या होता है कि जैसे ही अंडा उत्पन्न होता है तो उसमें से कैटरपिलर निकलता है, यानी लार्वा निकलता है, तो उसको कैटरपिलर कहते हैं, ठीक है। सुंडी के जैसा होता है ये कैटरपिलर। तो ये कैटरपिलर क्या करता है, शहतूत की पत्तियां खाकर खाकर पहले तो अपना क्या करता है, विकास करता है। जैसे ये विकास कर लेता है तो इसके अंदर रेश, रेशम की जो है ग्रंथियां होती हैं, ठीक है, यानी लार ग्रंथियां होती हैं जिनको रेशम ग्रंथियां भी बोला जाता है। तो ये क्या करते हैं कि जब ये पूर्णतः विकसित हो जाते हैं, जब इनकी लार ग्रंथियां काफ़ी बड़ी हो जाती हैं, तो तब ये भोजन करना बंद कर देते हैं और अपने आसपास जो है रेशम का रेशम का जो द्रव होता है, यानी पानी के जैसा, तो रेशम का जो द्रव है उसको अपने चारों तरफ जो है स्रावित करना शुरू कर देते हैं, यानी अपने चारों तरफ छोड़ना शुरू कर देता है। अब ये रेशम जो है जो द्रव के रूप में होती है वो जैसी हवा के संपर्क में आती है तो वो क्या होती है, कठोर हो जाती है। तो रेशम के धागों के माध्यम से वो अपने चारों तरफ जो है क्या बना लेता है, एक कवर बना लेता है, जिसे आप क्या कहते हैं, कोकून कहते हैं। और जब ये कोकून के अंदर ये जो आप कह सकते हो कि कैटरपिलर पूरे तरीके से बंद हो जाता है तो इसे प्यूपा कहा जाता है, ठीक है। अब देखिएगा, कोकून लगभग 1000 से 1200 मीटर लंबे रेशम के धागे का बना होता है। कितना लंबा धागा होता है देखिएगा, 1000 मीटर से लेकर के 1200 मीटर लंबे धागे से बना होता है कोकून, ठीक है। एक कोकून का भार 1.8 से 2.2 ग्राम होता है। रेशम प्रोटीन का बना होता है। इसका भीतरी भाग फाइब्रिन का एवं भारी भाग सेरिसिन प्रोटीन का बना होता है। रेशम कीट पालन हेतु शहतूत के बाग लगाए जाने जरूरी है, क्योंकि रेशम कीट क्या खाता है, शहतूत के पेड़ की पत्तियां खाता है। तो ये तो बात हो गई रेशम कीट के पालन की। नेक्स्ट हम देखते हैं लाख कीट के संवर्धन की, जिसको हम लाख कल्चर भी कहते हैं। लाख कीटों की लक्ष्य ग्रंथियों द्वारा स्रावित रेजिन युक्त रालदार पदार्थ को क्या कहते हैं, लाख कहते हैं। तो एक बार फिर से समझिएगा कि लाख कीटों की जो लक्ष्य ग्रंथियां होती है, लक्ष्य ग्रंथियों द्वारा स्रावित रेजिन युक्त रालदार पदार्थ को क्या बोला जाता है, लाख कहते हैं। लाख के व्यापारिक उत्पादन हेतु लाख कीटों के पालन को लाख संवर्धन या फिर लैक कल्चर भी बोला जाता है, कहते हैं। विश्व में लाख के कुल उत्पादन का 80 प्रतिशत भाग भारत में उत्पादित होता है। तो आप देख सकते हो कि पूरे विश्व के अंदर जितना भी लाख उत्पादित होता है उसमें से जो 80 प्रतिशत भाग है वो भारत में उत्पादित होता है। लाख कीट का वैज्ञानिक नाम लेसिफर लेका है। ये छोटे आकार के रेंगने वाले शल्कीय कीट हैं जो समय द्वारा स्रावित लाख से बने आवरण में बंद रहता है। यह आवरण इसे सुरक्षित रखता है।
नर लाख कीट मादा से आकार में छोटे तथा गुलाबी रंग के होते हैं। ये केवल निम्फावस्था में ही लाख उत्पन्न करते हैं। ये केवल किस अवस्था में? निम्फा अवस्था में ही लाख उत्पन्न करते हैं। मादा लाख कीट आकार, मादा लाख कीट आकार में बड़ी होती है तथा अधिक लाख उत्पन्न करती है। ये मुलायम शाखाओं से चिपक कर रस चूसना प्रारंभ करती है तथा अपने शरीर के चारों ओर लाख बनाना प्रारंभ कर देती है। यानी कि जो नर, आप कह सकते हो कि नर लाख कीट है, वो तो केवल उसकी जो अवस्था है निम्फावस्था, उसी में ही वो जो है लाख का उत्पादन करता है। लेकिन जो मादा लाख कीट है वो क्या करती है कि वो सदा से यानी जैसे ही वो शाखाओं को चूसना शुरू कर देती है, उस पर चिपक करके वैसे ही वो लाख का उत्पादन शुरू कर देती है। देश में प्रतिवर्ष इसकी चार फसलें प्राप्त होती हैं। भारत में लाख उत्पादन का 50 प्रतिशत भाग रंगीनी फसल से प्राप्त किया जाता है। लाख उत्पादन के लिए निम्न दो विधियां प्रचलित हैं। पहली विधि है पुरानी देशी विधि और दूसरी विधि है आधुनिक विधि। पुरानी देशी विधि में क्या होता है, आदिवास आदिवासियों द्वारा उपयोग में ली जाने वाली यह विधि बहुत ही प्राचीन तथा अवैज्ञानिक है। इसमें लाख के पौधे को काटकर ही लाख एकत्रित की जाती थी, की जाती है। कीट नष्ट हो जाने के कारण इस विधि में आगामी फसल को भारी नुकसान होता है। तो देखिएगा पुरानी विधि क्या होती थी, पुरानी विधि के अंतर्गत क्या किया जाता था, इसमें लाख के पौधे को काटकर ही लाख एकत्रित की जाती थी। कीट नष्ट हो जाने के कारण इस विधि में आगामी फसल को भारी नुकसान या भारी हानि होती थी, क्योंकि जब उसको काटते थे तो कीट मर जाता था और कीट जब मर जाता था तो अगली बार के लिए नया कीट हमें चाहिए होता था। लेकिन आधुनिक विधि के अंदर क्या होता है, यह एक वैज्ञानिक विधि है जिसमें आगामी फसल की ज्यादा हानि नहीं होती है, क्योंकि लाख एक साथ न निकालकर बारी बारी से निकाली जाती है। इसका अनुसंधान भारतीय लाख अनुसंधान केंद्र रांची बिहार में किया जाता है। तो ये बात हो गई लाख की कि लाख कीट जो है वो रंगीनी फसलों पर बैठते थे, उनसे जो है अपने चारों तरफ एक कवर बनाते थे लाख का, और उनको जो है काट करके पहले प्राप्त किया जाता था जिससे कीट मर जाता था। लेकिन आधुनिक विधि के अंतर्गत क्या किया जाता है कि यहाँ पर बारी बारी से यानी एक एक साथ सभी को ना निकाल करके बारी बारी से निकाला जाता है ताकि आगे से आगे फसलें चलती रहें। उसके बाद हम बात करते हैं मछली पालन की। मछली एक आसानी से प्राप्त होने वाली प्रोटीन युक्त, उच्च पोषक युक्त और आसानी से पचने वाला भोज्य स्रोत है, यानी आसानी से पच भी जाती है। अतः मछली पालन हेतु मानव द्वारा तालाबों में, झीलों में मछलियों का प्रजनन एवं उत्पादन किया जाता है। वर्तमान में भारत का विश्व में समुद्र भोज्य उत्पादन की दृष्टि से छठा स्थान है।
पश्चिम बंगाल, बिहार व उड़ीसा में लगभग 1500 वर्ष पुराना मछली उद्योग है। मछलियों का उत्पादन खारे जल की तुलना में मीठे जल में अधिक होता है। अलवणीय या फिर मीठे जल में मछली पालन के लिए रोहू, कतला, मृगल आदि देशी मछलियों का उत्पादन किया जाता है। कुछ लोग कुछ उद्योगों में विदेशी मछलियों जैसे कॉमन कॉर्प का उत्पादन भी किया जाने लगा है। जलाशय निर्माण की दृष्टि से चिकनी मिट्टी वाले स्थानों को जलाशय निर्माण की दृष्टि से अच्छा माना जाता है। इस जलाशय का तापमान, प्रकाश, ऑक्सीजन, जल प्रवाह आदि नियंत्रित करके मछलियों का अधिक उत्पादन किया जा रहा है। यानी चिकनी मिट्टी वाला स्थान जो है वो जलाशय बनाने की दृष्टि से ज़्यादा अच्छा माना जाता है और यहाँ पर तापमान, प्रकाश, ऑक्सीजन इत्यादि नियंत्रित करके मछलियों का पालन ज़्यादा से ज़्यादा किया जाता है। प्राकृतिक भोजन जैसे सूक्ष्म जलीय पादप एवं जंतु एवं कृत्रिम जैसे चावल की भूसी, गेहूँ की चापड़, अनाज के टुकड़े आदि का भोजन दिया जाता है। तो मछलियों को कुछ तो नेचुरल भोजन दिया जाता है और कुछ कृत्रिम भोजन भी दिया जाता है। तो ये बात हो गई मछली पालन की, जिसे फिशरी भी कहते हैं। अब हम बात करते हैं पशुपालन की। पशुपालन क्या होता है ये तो आपको पता ही है। कृषि विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत पालतू पशुओं के भोजन, आवास, स्वास्थ्य, प्रजनन आदि का अध्ययन किया जाता है, उसे पशुपालन कहते हैं। ठीक है, ये एक शाखा है, कृषि की ही एक शाखा है जिसमें जो पशु है उनका पालन किया जाता है, उनका जो प्रजनन इत्यादि है उसका ख्याल रखा जाता है।
तो देखिएगा, अब नेक्स्ट पढ़ते हैं पशुपालन। कृषि विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत पालतू पशुओं के भोजन, आवास, स्वास्थ्य, प्रजनन आदि का अध्ययन किया जाता है, उसे पशुपालन कहा जाता है। भारतीय अर्थव्यवस्था में पशुपालन का विशेष महत्व है, उसमें से दुग्ध उत्पादन का सर्वाधिक योगदान है। भारत में विश्व की कुल संख्या का 55 यानी 55 प्रतिशत भैंसें एवं 15 प्रतिशत गाय है। यानी विश्व के अंदर जितनी भी भैंसें हैं उसमें से 55 प्रतिशत भारत के अंदर है और जितनी भी गायें हैं उनका 15 प्रतिशत गायें भारत के अंदर है। देश के कुल दुग्ध उत्पादन का तिरपन प्रतिशत भैंसें एवं तिरालीस प्रतिशत गायों के द्वारा होता है या फिर गायों से प्राप्त होता है। दुग्ध उत्पादन की दृष्टि से भारत विश्व में प्रथम स्थान पर है। विश्व में हमारा स्थान बकरियों की संख्या में दूसरा, भेड़ों की संख्या में तीसरा और कुक्कुट संख्या में सातवां स्थान है। ये छोटे पशु गरीबों के आर्थिक विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। तो ये तो बात हो गई किसकी, पशुपालन की। पशुपालन के अंदर कुक्कुट पालन और भेड़ों का पालन और बकरियों का पालन भी होता है। बकरियों के पालन में या बकरियों की संख्या में हमारा स्थान पूरे विश्व में दूसरा है, भेड़ों की संख्या में विश्व में तीसरा है और कुक्कुट पालन के अंदर जो है विश्व में सातवां स्थान हमारा है। उसके बाद हम बात करते हैं डेयरी उद्योग की, और आपको पता है कि डेयरी उद्योग जो है वो ज़्यादातर डिपेंडेंट पशुपालन के ऊपर ही है, क्योंकि डेयरी में क्या बिकेगा, दूध बिकेगा, और दूध आपको कहाँ से प्राप्त होगा, गायों और भैंसों से प्राप्त होगा। मानव ने प्राचीन काल से ही कुछ पशुओं को पालतू कर उनके दूध का अपने पोषण हेतु उपयोग करता रहा है। वर्तमान में दुग्ध उत्पादन डेयरी उद्योग का एक प्रमुख व लाभकारी व्यवसाय बन गया है। दुग्ध उत्पादन की दृष्टि से भैंस अधिक महत्वपूर्ण मानी जाती है। भैंस की कुछ अच्छी नस्लें इस प्रकार हैं, जैसे जाफराबादी, मुर्रा, सुरती, भदावरी, मेहसाना आदि। तो आपसे पूछा जा सकता है कि भैंसों की तीन या चार नस्लों के नाम बताइए, तो भैंसों की तीन या चार नस्लों के नाम भी आपको याद होने चाहिए। कौन सी? जाफराबादी, मुर्रा, सूरती, बदावती, भदावरी और मेहसाना आदि। इसी प्रकार गाय की कुछ अच्छी नस्लें इस प्रकार हैं, जैसे गिर, साहिवाल, सिंध, देवकी और हरियाणा आदि। कुछ राज्यों में बकरी का पालन भी दुग्ध उत्पादन के लिए किया जाता है। सिरोही, बारबरी, कश्मीरी, पश्मीना, जमुनापरी आदि बकरी की अच्छी नस्लें हैं। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं पोल्ट्री की, जिसको जो है हम कुक्कुट पालन या मुर्गी पालन भी कहते हैं। तो कुक्कुट पालन और मुर्गी पालन एक ही चीज़ है, जिसे हम पोल्ट्री भी कहते हैं। अंडे व मांस खाने के लिए आदिकाल से ही मुर्गी पालन की परंपरा रही है। यह उद्योग भोज्य पदार्थ के रूप में प्रोटीन आवश्यकता के एक बड़े अंश की पूर्ति करता है। विश्व में अंडा उत्पादन की दृष्टि से भारत का पांचवां स्थान है। मुर्गियों की अच्छी वृद्धि एवं मुर्गियों की अच्छी वृद्धि एवं स्वस्थ रखने के लिए उन्हें सुरक्षित आवास तथा पौष्टिक भोजन उपलब्ध कराना अत्यंत आवश्यक है। उनके भोजन में मक्का, जौ, बाजरा, गेहूं, ज्वार आदि सम्मिलित किए जाते हैं। उसके बाद नेक्स्ट है ऊन उद्योग, वूल इंडस्ट्री की ऊन उद्योग क्या है तो देखिएगा, उत्तरी भारत में ऊन प्राप्त करने के लिए बड़ी संख्या में भेड़ पाली जाती है। भेड़ के बालों से ऊन तैयार की जाती है। ऊन का रंग भेड़ की प्रजाति और उस क्षेत्र की जलवायु पर निर्भर करता है। भेड़ की कुछ देशी नस्लें जैसे लोही, नली, मारवाड़ी, पाटनवाड़ी आदि पाली जाती हैं। ऊन उत्पादन की दृष्टि से राजस्थान देश का एक महत्वपूर्ण राज्य है। तो राजस्थान जो है भारत का एक महत्वपूर्ण राज्य है ऊन उत्पादन की दृष्टि से। ठीक है, नेक्स्ट देखिएगा, प्रवाल एवं प्रवाल भित्तियाँ। अब देखिएगा कोरल और कोरल रीफ्स जो है यानी प्रवाल भित्तियाँ जो है वो क्या चीज़ होती हैं। देखिएगा, एकल या निवही पॉलिप जंतु जो सिलेंट्रेटा संघ के हैं, कैल्शियम कार्बोनेट का बना बाह्य कंकाल स्रावित करते हैं, जिसे कोरल या प्रवाल कहते हैं। अधिकांश कोरल एंथोजोआ वर्ग के जीवों द्वारा स्रावित किए जाते हैं। जैसे आपने नाम सुना होगा कोरल द्वीप, जैसे आप नाम सुनते हो अंडमान निकोबार और इस तरह से ये जो द्वीप सुनते हो, तो ये द्वीप जो है वो प्रवाल भित्तियों से बने हुए हैं। प्रवाल भित्ति का मतलब क्या होता है कि एक कीड़ा होता है, आप कह सकते हो कीट कह सकते हो, कुछ भी कह सकते हो, तो वो क्या करता है, अपने चारों तरफ एक खोल तैयार करता है जो कि उसे सुरक्षित रहता है और वो उस खोल के अंदर सुरक्षित रहता है, ठीक है। और वो खोल जो है वो calcium carbonate C A C O three का बना हुआ होता है, ठीक है। अब ये जो जंतु हैं वो एक जंतु ना होकर के बहुत बड़े समूह के रूप में रहते हैं, इतने बड़े समूह के रूप में कि कभी-कभी वो जो है एक पूरा बड़ा सारा द्वीप बना लेते हैं। जैसे कि आपने सुना होगा अंडमान निकोबार जो है इत्यादि, और जो आसपास के छोटे-छोटे जो द्वीप हैं वो इन्हीं के बने हुए हैं। जैसे लक्षद्वीप मुख्यतः, लक्षद्वीप जो है मुख्यतः जो है एक प्रवाल द्वीप है, ठीक है। तो यानी कोरल से बना हुआ द्वीप है। अधिकांश कोरल एंथोजोआ वर्ग के जीवों द्वारा स्रावित किए जाते हैं, ठीक है। यानी एंथोजोआ वर्ग के जो जीव हैं वो अपने चारों तरफ जो खोल बनाते हैं, जो चारों तरफ एक कवर बनाते हैं, इसे क्या कहा जाता है, कोरल या प्रवाल कहा जाता है। प्रवाल निवह के पॉलिपों के लगातार मुकुलन से समुद्र में चूनेदार चट्टानों या कवच के बने टीलों के समान संरचनाएं बनती हैं, जिससे प्रवाल भित्तियां कहते हैं। तो ये क्या करता है, चट्टान के रूप में रचनाएं बना लेते हैं, जिसे प्रवाल भित्तियां कहा जाता है, ठीक है। और ये एक द्वीप के रूप में बाहर भी निकल आते हैं, क्योंकि ये एक साथ रहते हैं, लाखों करोड़ों की संख्या में एक साथ रहते हैं। अब इतने सारे जब एक साथ रहेंगे तो ये एक चट्टान जैसी संरचना बना लेते हैं, और कठोर तो होता ही है क्योंकि कैल्शियम कार्बोनेट है, ठीक है, और कीड़ा उसके अंदर है। अब देखिएगा मोतिया मुक्ता संवर्धन, पियरल कर, sorry pearl culture. Pearl culture के अंदर क्या होता है, मोती या मुक्ता संवर्धन। मोलस्का संघ के जंतु आर्थिक रूप से मानव के लिए अत्यंत ही महत्वपूर्ण है। बटन, मोती तथा कौड़ी प्राप्त होने के कारण ये व्यापारिक दृष्टि से, दृष्टिकोण से उपयोगी है। यानी आपने कौड़ी देखी होगी तो वो कौड़ी भी किसके द्वारा जो है बनाई जाती है, इनके द्वारा ही बनाई जाती है। देखिएगा प्राचीन काल से ही मोती रत्नों तथा मणियों के रूप में मूल्यवान समझे जाते रहे हैं। इस कार्य के लिए मोलस्का के हजारों टन कवच प्रति वर्ष उपयोग में लाए जाते हैं। मुक्त सूक्तियों से अति सुंदर, आकर्षक तथा मूल्यवान मोती मिलते हैं। ये जो मुक्त सूक्तियाँ होती हैं और ये जो कवच होते हैं ये हमें बहुत ही मूल्यवान, बहुत ही सुंदर और आकर्षक मोती प्रदान करते हैं। कृत्रिम तकनीक के माध्यम से सीपियों को पालकर उन, उनसे मुक्ता या मोती बनाकर प्राप्त करना मुक्ता या मोती संवर्धन कहलाता है। यानी इनको पाल करके, ये भी एक जीव ही होते हैं, ठीक है, इनको पाल करके इनसे मोती प्राप्त करना जो है एक जो कला है, या फिर आप ये कह सकते हो कि जो उद्योग है इसको मुक्ता या मोती संवर्धन कहा जाता है। मोती को एक मूल्यवान रत्न माना जाता है जो प्राय सफेद चमकीली गोलाकार संरचना होती है, जिसे ऑयस्टर जैसे मोलस्क अपने कवच के नीचे समय की रक्षा के लिए स्रावित करते हैं। तो ये क्या है कि अपने कवच के नीचे समय की रक्षा करने के लिए इसको जो है स्रावित करते हैं। यह तकनीक सर्वप्रथम जापान में विकसित की गई थी। समुद्री ओयस्टर से प्राप्त किए जाने वाले लिंगा मोती सबसे उत्तम माने जाते हैं, यानी लिंगा मोती जो वो सबसे उत्तम माना जाता है। स्वच्छ जल में पाए जाने वाले सीपियों से प्राप्त मोती कम मूल्यवान होते हैं। जो स्वच्छ जल में पाए जाते हैं सीपियों से मोती वो कम मूल्यवान होते हैं, ये मोती ज़्यादा मूल्यवान होते हैं। मधु या शहद, मोम, यहाँ तक हो गया। उसके बाद देखिएगा जंतु के अन्य महत्व, और भी कई सारे महत्व हैं। मधु या शहद, मोम, रेशम व लाख आदि के अतिरिक्त जंतुओं के अन्य उपयोग इस प्रकार हैं। जैसे पहला कलर, रंग। कुछ शल्क कीट जो कैक्टस में रहते हैं उनके सूखे शरीर में, सूखे शरीर से टैनिन और कोकिनोल रंग प्राप्त किए जाते हैं, जिनका उपयोग सौंदर्य प्रसाधनों में किया जाता है। तो सौंदर्य प्रसाधन यानी मेकअप इत्यादि जो होता है उनमें कलर्स इत्यादि प्राप्त किससे किए जाते हैं? तो जो शल्क कीट जो कैक्टस पर रहते हैं उनसे प्राप्त किए जाते हैं। उनका जो सूखा शरीर है उससे टेनिन और कोकिनोल रंग प्राप्त किए जाते हैं। अब देखिएगा दूसरा क्या उपयोग है, अपमार्जक। अपमार्जक कुछ कीटों द्वारा मृत पादपों व जंतुओं के शरीर को खाने के कारण उन्हें सड़ने व दुर्गंध फैलाने से रोकते हैं, अर्थात अपमार्जक का कार्य करते हैं, जैसे दीमक और तिलचट्टा। तो ये जो है, ये दीमक और तिलचट्टा जो है वो क्या करते हैं कि जो सड़ी गली वस्तुएं हैं, जैसे सड़ी गली कीटें हैं या मृत पादप हैं या जंतु उनके शरीर को खा करके उनको ख़त्म करते हैं, यानी साफ सफाई का काम भी दुनिया के अंदर कौन कर रहे हैं, जीव ही कर रहे हैं। उसके बाद नेक्स्ट देखिएगा औषधीय महत्व। कुछ कीटों जैसे ब्लिस्टर मृगों से देखिएगा कैंथाराइडीन औषधि प्राप्त की जाती है। इसका उपयोग बालों को झड़ने से रोकने के लिए किया जाता है। मधुमक्खियों से प्राप्त मधु का उपयोग अल्सर को ठीक करने के लिए किया जाता है। कोचिनिल कीटों से प्राप्त कॉर्मिनिक अम्ल का उपयोग कुकर खांसी तथा चेहरे व सिर की तंत्रिका पीड़ा को ठीक करने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट है भोजन के रूप में। भोजन के रूप में भी हम उपयोग करते हैं। मांसाहारी मनुष्य मेंढक, छिपकलियों सांप, मछलियों आदि को भोजन के रूप में काम में लेते हैं। और पांचवा है पादपों में परागण। पुष्पी पादपों में निषेचन के लिए परागण की क्रिया का होना अत्यंत आवश्यक है। कई कीट जैसे तितली, चींटी, मधुमक्खी, मक्खी, भृंग आदि एक पुष्प से दूसरे पुष्प में जाकर परागण की क्रिया को संपन्न करते हैं। तो ये था आपका चैप्टर, पूरा का पूरा चैप्टर हमने कंप्लीटली पढ़ लिया है। अब आपका काम ये रहेगा कि इस चैप्टर को आप अपनी बुक से ज़रूर पढ़ें और जो भी टॉपिक्स हमने पढ़े, जितने भी हम जंतुओं का पालन पढ़ा, चाहे लाख कीट का संवर्धन पढ़ा, रेशम कीट का पालन पढ़ा, मधुमक्खियों का पालन पढ़ा, कुक्कुट पालन पढ़ा, तो उसमें से हर एक टॉपिक के लिए आपको जो महत्वपूर्ण लाइनें हैं वो अंडरलाइन ज़रूर करनी है, ताकि उनसे रिलेटेड जब भी क्वेश्चन आता है तो वहाँ पर आप इनको कर सकें। तो ये पूरा का पूरा रीडिंग बेस्ड चैप्टर था, इसमें हम क्वेश्चन आंसर्स नहीं करेंगे। जो भी क्वेश्चंस मिलेंगे आपको वो आपकी पीडीएफ में मिलेंगे, जो बेसिकली हमने जो पढ़ा है उसी पर डिपेंडेंट होंगे, तो वहाँ से आपको क्वेश्चन आंसर्स करने हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट क्लास में हम नया चैप्टर शुरू करेंगे, तब तक के लिए all the best for your self studies.